क्या आपको पता है, जब भी हम स्टिचिंग करते हैं या कोई भी आउटफिट डिज़ाइन करते हैं तो उसके पहले हमें कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए? मुझे ऐसा लगता है कि जब भी आप कोई स्टिचिंग करते हो, आप आप स्टिचिंग की फील्ड में हो और आपको कोई अच्छा गारमेंट डिज़ाइन करना है, उसको स्टिच करके अच्छे से एक फिनिशिंग देना है, तो उसके लिए आपको ज़ीरो से लेके एडवांस तक का पूरा प्रैक्टिकल नॉलेज होना चाहिए। मेज़रमेंट कैसे लेते हैं, उसका कटिंग, ड्राफ्टिंग, वो सारी चीज़ें का नॉलेज आपको होना चाहिए। अगर उसका आपको नॉलेज है तो उससे आपको ये फ़ायदा होगा कि आपके जो भी कस्टमर है उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप उनको एक अच्छा सा आउटफिट डिज़ाइन करके दे सकते हो और अपनी क्रिएटिविटी से उसमें डिफरेंस वेरिएशन डाल के एक अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हो। तो मैं मीतू विश्वकर्मा एक फैशन डिज़ाइनर हूँ। पिछले पंद्रह सालों से डिफरेंट टाइप के फैशन डिज़ाइनिंग के कोर्सेज सिखाती हूँ। जो लोग बिल्कुल बिगनर हैं, जिन्होंने मशीन बिल्कुल देखा ही नहीं है, मशीन चलाया ही नहीं, उन लोगों के लिए मैंने एक कोर्स डिज़ाइन किया है जिसका नाम है creative Design course. इस कोर्स में आपको मशीन का टोटल नॉलेज मिलता है, मशीन प्रैक्टिस भी होती है आपकी और उसमें बेसिक जो चीज़ें होती है वो भी क्लियर होती है और उसमें कुछ सैंपल्स बनाते हो बनाने होते हैं जिसमें आपकी सिलाई की प्रैक्टिस हो जाती है, मेज़रमेंट कैसे लिया जाता है, उसका diagram, theory, paper drafting, cutting, stitching और फिनिशिंग, ये सारी चीज़ें उसमें आ जाती है। तो अगर आप बिगनर हो और आपको ज़ीरो आपको डिज़ाइनर बनना है तो पहले आपको ये कोर्स करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आप एडवांस लेवल के कोर्स कर सकते हैं। अगर आपको इस कोर्स के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मैंने अपना नंबर दे दिया है जो स्क्रीन पे शो हो रहा है, आप उस पर मुझे कॉल करके कॉल कर सकते हैं और डिटेल ले सकते हैं। Thank you.